सो गाइस अब हम शुरू करेंगे select where and order by कि ये वाली स्टेटमेंट थोड़ी और इनकी देख लेते हैं अप्लाई करके। एंड गाइस अगर आपको याद हो, मैंने आपको बताया था हमें एक पेट्स टेबल बनानी है जिसमें हमें प्रॉपर सारे एक मॉकअप दिया था मैंने आपको स्टार्टिंग में कि हमें कौन कौन से ऑपरेशंस करने हैं, update operation, read operation, insert operation, deletion operation, right. तो गाइस वो सारे ऑपरेशन जो हमने मॉकअप करा था उसमें करेंगे। पहले किसमें चलते हैं, हमने एसक्यूलाइट थ्री में चलते हैं और क्या देखेंगे गाइस उसमें पहले अपना खोल लेते हैं जो टेबल हमें इंसर्ट क्रिएट करनी थी और इंसर्ट उसमें डेटा इंसर्ट करना था, उसके बाद मॉकअप पे चलेंगे गाइस। तो यहाँ पे कहाँ आ गए हम, एसक्यूलाइट में आ गए गाइस। अब सिंपल मैं यहाँ पे सीएमडी लिख के क्या इसके क्या ओपन कर लूंगा, पहले एसक्यूलाइट थ्री ओपन कर लूंगा गाइस। तो यहाँ पे क्या खुल गया है मेरा एसक्यूलाइट थ्री ओपन हो गया है। अब यहाँ पे सबसे पहले गाइस हम शेल्टर, हमारी पेट्स वाली टेबल किसमें थी, शेल्टर में थी, राइट। तो आप इसे एसक्यूलाइट थ्री के साथ शेल्टर भी ओपन कर सकते हो, मैं भूल गया गाइस, इसलिए मैं क्या कर लूंगा ओपन कमांड यूज कर लूंगा यहाँ पे शेल्टर, और इसमें डॉट टेबल यूज देख के हम देख लेते हैं कि कौन सी टेबल है या नहीं है इसमें। इसमें गाइस कोई टेबल शो नहीं कर रहा, राइट। तो एक बार मैं स्कीम और देख लेता हूँ, स्कीमा भी कोई इसमें नहीं है गाइस। तो मैं सिंपल, क्योंकि हमने क्या कर रखी है, ड्रॉप कर रखी थी I think pets table. Okay वो गाइस हमने पेट्स के पेट्स डॉट डीबी में ही जो पेट्स की टेबल थी गाइस वो हमने पेट्स डीबी में बनाई थी, जो डेटाबेस था उसी में बनाई थी, शेल्टर में हमने ड्रॉप कर दी थी। तो शेल्टर में अब क्या करेंगे गाइस, एक टेबल क्रिएट कर लेंगे पहले पेट के नाम की। तो यहाँ पे क्या लिख दूंगा, create table pets ID integer primary key auto increment, right. तो गाइस यहाँ पे हमने क्या, मैंने यहाँ पे डेटा इंसर्ट कर दिया है। क्या क्या कर दिया, क्रिएट टेबल पेट्स, और अगर किसी की गाइस पुरानी वाली जो टेबल अभी इंसर्ट हुई हुई हो पेट्स की इसमें, तो वो सिंपल क्या कर सकते हो आप, ड्रॉप टेबल पेट्स के नाम से सिंपल इसमें टाइप करोगे आप, सेमीकोलन लगा के टर्मिनेट हो जाएगा, राइट। और वो टर्मिनेट हो गया, उसके बाद फिर क्रिएट टेबल पेट करना है। तो हमने क्या कर लिया, मैंने यहाँ पे आईडी इंटीजर पैरामीटर की इंक्रीमेंट कर दिया, नॉट नल कर दिया, नेम, ब्रीड ले ली, जेंडर ले लिया और वेट ले लिया। गाइस ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। इस पे क्या कॉन्स्ट्रेंट लगा दिया है मैंने, एक प्राइमरी की ऑटो इंक्रीमेंट का कॉन्स्ट्रेंट है, इस पे नॉट नल का कॉन्स्ट्रेंट है, इस पे भी नॉट नल का, और इस पे क्या है नॉट नल और डिफॉल्ट वैल्यू का कॉन्स्ट्रेंट है। उसके बाद गाइस मैंने क्या करा है, टेबल क्रिएट करने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे इसमें क्या जो हमारा डेटा था वो इंसर्ट कर दिया मैंने पेट में। क्या क्या इंसर्ट करा है, टॉमी, पॉमेरेनियन, ये मैंने कितने वैल्यूज इंसर्ट कर दी। तो गाइस हमने यहाँ पे एट वैल्यूज यहाँ पे टोटल हमने क्या कर दिया, इंसर्ट कर दिया किसके अंदर, जो हमारी पेट्स टेबल थी, राइट। तो मैं यहाँ पे इसे एंटर कर दिया और ये क्या हो गया, हमारी टेबल क्रिएट हो गई और उसमें डेटा भी एंटर हो गया है। अब गाइस हमारी जो क्या थी हमारी, हमने क्या डिसाइड करा था कि हमारा जो पेट का डेटा था, एक मैंने आपको मॉकअप दिया था स्टार्टिंग में कि हमें पेट की टेबल बनानी है, उसमें जो एट नाइन क्या करनी है, एक तो अलग अलग मैंने उसमें क्या दिए थे स्टेटमेंट्स थी कि हमें वो पूरी करनी है, राइट। तो उसमें देख लेते हैं हमने कितनी क्रिएट कर ली है, मतलब कितनी समझ ली है और कितनी अभी बची हैं। तो गाइस ये हमारा क्या था, मॉकअप था, जिसमें हमने क्या क्या देखना था। पहले एक देखना था हमें क्रिएट कि insert a new pet into the database, insert dummy pet data into the database. तो गाइस जो हमने एक क्या करा, ये क्रिएट वाला था। फिर क्या था मॉकअप में एसक्यूएल जो ऐप के लिए हमें करनी थी, रीड वाला ऑपरेशन करना था कि लिस्ट करनी है सारी शेल्टर वाले ऐप की और फिर उसकी आईडी अपडेट करनी है, राइट। तो गाइज हमने जो फर्स्ट वाला है हमारा insert a new pet into the database, ये ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं, राइट। हमने पेट टेबल बना लिया, उसमें क्या कर दिया, इंसर्ट कर दिया। फिर हमने insert dummy data pet into the database, हमने वो भी कर लिया। आठ जो हमने एंट्रीज थी, डमी डेटा था, वो इंसर्ट कर चुके हैं, वो क्रिएट हो गया हमारा, राइट। फिर गाइज हमारा जो रीड ऑपरेशन था, read a list of all the pets at the shelter, हमने सिलेक्ट एस्ट्रिक करके सारी क्या रीड भी कर चुके हैं, राइट। अब गाइस अगर आप देखो यहाँ पे जितनी भी हमारी क्या है स्टेटमेंट्स हैं, तो वो कौन सी है, read a single pet ID, single यहाँ पे क्या है सिंगल पेट रीड करना है आईडी से, अपडेट करना है सिंगल पेट किससे, आईडी से, डिलीट करना है किससे, सिंगल पेट से, आईडी से। तो गाइस अभी हमारे कितने अपडेट का फंक्शन बचा है, डिलीट का फंक्शन बचा है, और रीड में अभी कि जहां पे सिंगल आईडी से हम रीड करेंगे या कोई ऑपरेशन करेंगे वो बचे हैं, राइट। तो अब गाइस चलते हैं इस वाले फंक्शनैलिटी पे कि कैसे हम इसे वर्क करेंगे, ओके। तो गाइस इसमें हम कैसे करेंगे, सिलेक्ट यूज करते हैं, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या यूज करूंगा, सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम कहाँ से, पेट्स। अब गाइस यहाँ तक जो हम प्रिंट करवाएंगे, ये जब हमारा प्रिंट हो रहा था, ये क्या प्रिंट कर रहा था, सब कुछ प्रिंट कर रहा था, राइट। लेकिन अब हमें क्या प्रिंट करना है, आईडी के हिसाब से, राइट। हमने देखा था कि आईडी के हिसाब से कैसे प्रिंट करेंगे, तो गाइस उसके लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, Where क्लॉज से कैपिटलाइज कर देते हैं गाइस, Where. तो यहाँ पे क्या था हमारा, आईडी था, right, ID double equals to one. तो यहाँ पे मैंने क्या कह दिया इससे कि प्रिंट कर दो किसमें से, पेट में से, जहां पे आईडी क्या है वन के इक्वल है। गाइस बहुत एसक्यूएल में हमारी एक बेनिफिट है, ये क्या है, इंग्लिश टाइप लैंग्वेज क्वेरी जो होती है वो इंग्लिश टाइप लैंग्वेज में ही होती है, मतलब इसमें कोई ऐसी कोई टेक्निकल टर्म नहीं है। Where मतलब हमें भी पता है कि कहाँ आईडी क्या है, वन है। तो गाइस बहुत सिंपल क्वेरी लैंग्वेज है ये, एंड यहाँ पे सिंपल जैसे मैं एंटर करूंगा हमारा क्या प्रिंट हो जाएगा, जो नंबर वन आईडी पे हमारी जो डिटेल थी, राइट। अब यहाँ पे गाइस पहले मैं एक हेडर ऑन कर लेता हूँ ताकि थोड़ा बेटर रीड हो सके, और इसका मोड क्या कर लेता हूँ, कॉलम कर लेता हूँ ताकि और थोड़ा बेटर लगे। एंड अब एक बार दोबारा प्रिंट कर लेते हैं। तो गाइस ये अब क्या थोड़ा सा बेटर दिख रहा है हमें कि सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम पेट, जहां पे हमारे क्या थी आईडी में वन है, नेम में क्या है टॉमी, ब्रीड हो गया पोमेरेनियन, जेंडर वन एंड वे फोर हो गया। तो गाइस यहाँ पे हमारी कौन सी स्टेटमेंट यूज हुई, Where स्टेटमेंट यूज हुई, जहां पे हमने सिंगल पेट की इंफॉर्मेशन क्या करी, प्रिंट करी, किसका यूज करके, आईडी का यूज करके। अब गाइस एक दो स्टेटमेंट्स और देख लेते हैं। अब जैसे अगर किसी स्टेटमेंट में गाइस देखना है हमें किसी पेट का, हमें वो पेट प्रिंट करवाना है जिनका वेट क्या हो 18 से अबव हो, राइट। अब गाइस ऐसे देखने में तो हमें क्या है प्रॉब्लम होगी, राइट। तो हम सिंपल क्या कर सकते हैं, select asterisk from pets where weight is greater than equals to 18। तो गाइस हमने क्या कर दिया, यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया कि हमें कौन सी वैल्यू आ जाए हमारे पास, एस्ट्रिक प्रिंट हो जाए जहाँ पे पेट के जहाँ पे जिनका 18 किलो से ऊपर का वेट है। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या कर दूंगा, एंटर कर दूंगा और हमारे पास क्या प्रिंट हो गया गाइस, एक ही पेट है जिसका 18 किलो से ऊपर का वेट है, वो कौन सा है, ड्यूक है, जिसकी ब्रीड क्या है अननोन, जेंडर 1 है और वेट 70 है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस क्या कहाँ आ गया ये ड्यूक हमारा, ये आ गया, जिसकी क्या है वैल्यू 5 है। और गाइस आप भी ये वैल्यू इंसर्ट अपनी एक पेट टेबल बना लेना, ये यहाँ पे आप इसमें सिंपल देख के कि, कि आप अगर अपनी कोई वैल्यू देना चाहो वो भी दे सकते हो, और यहाँ से लिख के देख के लिखना चाहो आप तो देख के भी लिख सकते हो। मैं इसका भी जो इसकी वो है पूरी की पूरी ये भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप ये भी लिख सको। ओके, अब गाइस अगर हमें Where स्टेटमेंट में देखना है कि कितनी फीमेल है इसमें, ओके, तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, select asterisk from pets where gender double equals to क्या है, 2 है गाइस। तो यहाँ पे हमारे पास क्या प्रिंट हो गया, जैसे ही मैंने ये करा है select asterisk from pets where gender equals to 2, एक तो हमारे पास प्रिंट हो गया नंबर 4 और एक हो गया नंबर 8, आर्लिन और लेडी। इसकी एक की ब्रीड क्या है हमारे पास, कॉकर स्पेनियल, और इसमें क्या है ये नल है गाइस। ओके, दोनों का जेंडर क्या है 2 है और वेट एंड वो आ गया। तो ये क्या हो गया गाइस, एक तरीके से सॉर्टिंग कर दी हमने, Where यूज कर लिया, कंडीशन स्पेसिफाइड हमने सर्चिंग कर ली है गाइस Where के यूज करके। अब हो सकता है गाइस हमें इसकी सारी चीज़ों की ज़रूरत ना हो, राइट। हो सकता है हमें खाली नेम और ब्रीड की ज़रूरत हो या नेम एंड वेट की ज़रूरत हो किसी की। तो अगर खाली हमें वो यूज़ करना है, जैसे अब गाइस क्योंकि डेटाबेस होता है बड़ा, राइट, ज़रूरी नहीं है आपको हर वक्त हर इंफॉर्मेशन चाहिए। तो अगर हमें खाली सिंपल दो कॉलम चाहिए, उनकी इंफॉर्मेशन चाहिए, तो वो कैसे करेंगे, उसके स्टेटमेंट देख लेते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल क्या करूंगा guys, select name comma breed from किस में से, पेट्स में से, और सिंपल क्या कर देंगे गाइस, यहाँ पे प्रिंट कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस क्या हो गया, हमारा नेम प्रिंट हो गया है, ब्रीड प्रिंट हो गई है, और नेम में जितने थे सारे क्या आ गए हमारे, जितने भी वैल्यू थी वो आ गई हैं, और ब्रीड की भी जितनी वैल्यू थी वो भी आ गई है। ब्रीड क्योंकि इसकी आलीन की क्या थी गाइस, नल थी, तो यहाँ पे क्या प्रिंट हो गया, नल प्रिंट हो गया। अब गाइस अगर हमें जो नेम है नेम वाइज असेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट करना है, गाइस ये आप किसी भी चीज में कर सकते हो, नेम वाइज जैसे असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर प्रिंट करना है, तो अब हम आ, हम सोचें कि हमें नेम वाइज असेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट करने हैं लिस्ट किसकी, नेम की, सारे पेट्स की। तो वो कैसे करेंगे, सिंपल मैं करूंगा सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम किसमें से, पेट्स ऑर्डर, क्योंकि हमें किस किस ऑर्डर में प्रिंट करना है, राइट।
तो ऑर्डर बाय ऑर्डर बाय क्या करना है गाइस, नेम में करना है, राइट। किसके नेम से ऑर्डर करना है और किसमें करना है, असेंडिंग में करना है। तो असेंडिंग के लिए क्या शॉर्ट फॉर्म होती है, ए एस सी। तो यहाँ पे सिंपल गाइस मैं प्रिंट कर दूंगा और आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी क्या हो गई, पूरी लिस्ट प्रिंट हो गई है। तो यहाँ पे स्टार्ट किससे हुई है, आर्लिन से शुरू हुई है, फिर Baxter, Binks, Cat, Duke, Garfield, Lady and Tommy. तो गाइस किसमें प्रिंट हो गई, हमारी असेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट हो चुकी है। और यहाँ पे गाइस हमने इसे यूज क्या करा, यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट का हमने यूज करा है, ऑर्डर बाय का, राइट। ये ऑर्डर बाय मतलब किस तरीके से ऑर्डर, किस टाइप, ऑर्डर बाय मतलब ऑर्डर करना, किसी भी लिस्ट को हम जो शो कर रहे हैं, तो अगर हमें किसी चीज़ को ऑर्डर करना है तो हम क्या यूज़ करते हैं गाइस, ऑर्डर बाय। अब गाइस हमें शो करनी है वो सारी लिस्ट जिन जो जिनके जेंडर के अननोन है, वो इसमें प्रिंट करना है। तो वो कैसे प्रिंट करेंगे हम, यहाँ पे सिंपल टाइप करेंगे सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम पेट्स और यहाँ पे क्या यूज करेंगे गाइस, Where, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या करना है, जहाँ पे जेंडर क्या हो अननोन हो, तो जहाँ पे जब आ गया गाइस तो वो क्या हो गया, Where हो गया। Where breed is not equals to क्या हो गया गाइस, अननोन, और यहाँ पे हमने इसे प्रिंट करा दिया। तो हमारे पास यहाँ पे क्या प्रिंट करवा दिया गाइस, जहाँ पे अननोन ना हो हमारी, तो हमारी जो ये सेवन है वो प्रिंट हो गई। और गाइस अगर इसमें मैं चाहूँ कुछ और भी वो लगा सकता हूँ, एस्ट्रिक ना प्रिंट करके सारी प्रिंट ना करवा के मैं इसमें कहूँ खाली नेम एंड ब्रीड प्रिंट करवा दूँ, राइट, नेम ब्रीड, या फिर ब्रीड की जगह क्या गाइस जेंडर, क्योंकि जेंडर देख रहे हैं हम। तो अगर मैं ये प्रिंट करवाना चाहूँ तो सिंपल हमारे पास वो भी प्रिंट हो जाएगी गाइस, जिसमें खाली क्या नेम एंड ब्रीड जेंडर हमारे पास प्रिंट हो गया। और कौन सी वाली ब्रीड के लिए जो अननोन ना हो। यहाँ पे गाइस क्या इक्वल्स टू क्या हो गया, अगर मैं करूँ ब्रीड इक्वल्स टू अननोन मतलब वो वाली लिस्ट जो जिसमें जिसकी ब्रीड अननोन हो, जब मैंने नॉट लगा दिया तो ये क्या हो गया, नॉट इक्वल्स टू अननोन, मतलब जो अननोन के इक्वल ना हो, जिसमें अननोन ना हो, तो वो लिस्ट हमारे पास क्या हो गई, प्रिंट हो गई। तो ये क्या हो गया, नॉट इक्वल्स टू, ओके।